हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Aarush healthcare की इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं uric acid के बारे में। तो देखिए, uric acid एक प्रकार का वेस्ट प्रोडक्ट होता है जो कि शरीर में प्यूरिन मेटाबॉलिज्म के दौरान बनता है। प्यूरिन्स ऐसे केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जो कई खाद्य पदार्थों जैसे मीट, मछली और कुछ फलियों में पाए जाते हैं। जब हम इन खाद्य पदार्थों का सेवन करते हैं तो ये प्यूरिन कंपाउंड uric acid में बदल जाता है, जो बाद में खून के माध्यम से शरीर के दूसरे अंगों में फैलता है। हमारे शरीर में uric acid का एक निश्चित स्तर होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन जब इसकी मात्रा अधिक हो जाती है तो इसके कारण विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि गाउट हो सकता है, जिसे हम गठिया भी कहते हैं। गाउट के दौरान uric acid क्रिस्टल्स जोड़ों में जमा हो जाते हैं, जिससे दर्द, सूजन और लालिमा उत्पन्न हो जाती है। uric acid का स्तर व्यक्ति के आहार, जीवन शैली और आनुवांशिकी पर निर्भर करता है। हाई प्यूरिन वाले खाद्य पदार्थ जैसे लाल मांस, अंगों का मांस, समुद्री भोजन और चीनी युक्त पेय पदार्थ uric acid के स्तर को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा डिहाइड्रेशन और ओबेसिटी यानी कि मोटापा भी इसके स्तर को बढ़ा सकता है। uric acid के स्तर की जांच के लिए डॉक्टर रक्त का परीक्षण कराते हैं। सामान्य स्तर में uric acid की मात्रा 3.5 से 7.2 mg पर डीएल तक होती है, लेकिन नॉर्मल रेंज व्यक्ति के जेंडर और एज पर भी डिपेंड करती है। uric acid अधिक हो जाने पर डॉक्टर आहार में बदलाव, वजन कम करने और दवाओं का सुझाव देते हैं। uric acid से बचने के लिए कुछ घरेलू उपाय। दोस्तों, इस सिचुएशन से बचने के लिए पानी जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पिएं। रोजाना पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं ताकि शरीर से uric acid आसानी से निकल सके। आहार में सुधार करना चाहिए। हाई प्यूरिन वाले खाने से बचें, जैसे लाल मांस, समुद्री भोजन, फलों और सब्जियों का अधिक से अधिक सेवन आपको करना चाहिए। वजन नियंत्रण, स्वस्थ वजन बनाए रखना भी uric acid के स्तर को नियंत्रित करने में मददगार होता है। शराब से दूरी, बियर और हार्ड शराब से बचें क्योंकि ये uric acid के स्तर को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी uric acid के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में।